Home food is good.
Hello friends, welcome back to my YouTube channel food is good. तो आज हम बनाने वाले Rogan Josh Chaap. उसके लिए मैंने छः पीस चाप लिया, उसको अच्छे से धो के उबलने के लिए रख दिया है। और उतनी देर में हमने एक कुकर ले लिया। कुकर में तेल डाल के जीरे का छोंक लगा दिया है। जीरे का छोंक लगा के ले लिया है तेज दो तेज पत्ते, जावित्री, दालचीनी, लौंग और एक छोटी इलायची और बड़ी इलायची, तीन काली मिर्च और साथ ही में तीन लौंग डाले हैं और दो लाल मिर्च स्लिट करके डाल दिया है। तीन छोटे चम्मच मैंने डाल दिया है अदरक और लहसुन दरदरा पीस के कूटनी में कूट के। और फिर मैंने ले लिया है तीन प्याज जिनको मैंने दरदरे पीसे हैं और उन्हें भूनने के लिए रख दिया। उतनी देर में मैंने एक चम्मच लाल मिर्च, डेढ़ चम्मच सूखा धनिया और एक चम्मच हल्दी को पानी में अच्छे के लिए उबलने के लिए रख दिया था। जितनी देर में प्याज हुए उतनी देर में मसाला भी अच्छे से फूल गया तो मैंने डाल दिया। और फिर मैंने डाला थोड़ी सी देगी मिर्च एक चम्मच और फिर मैंने डाल दिया एक चम्मच भर के चिकन मसाला और अच्छे से मसाले को भून लिया। जैसे ही मसाला भून गया था तेल छोड़ने लग गया। मैंने तीन टमाटर दरदरे पीस के डाल दिए। इसमें सब कुछ मैंने दरदरा लिया है क्योंकि ग्रेवी बहुत अच्छी बनती है। और जैसे ही उतनी देर में हमारा मसाला हो गया था तैयार, हमने ले ली चाप। चाप के छोटे पीसेस कट करके हमने डाल दिए थे और फिर हमने डाल दिया नमक और गरम मसाला और अच्छे से इसे भून के हमने डाल दिया डेढ़ कटोरी पानी। पानी डाल के हमने दिला दी इसकी दो सीटी और हमारी Rogan Josh Chaap मज़ेदार सी हो गई है तैयार। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगे तो please like and subscribe my channel and do.